क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trust channel study for civil services पे आज आपके समक्ष लेके आ गए हैं थर्टीएथ मई का current affair हिंदी इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में UPSC UPSC के अलावा अदर स्टेट पीसी एग्जामिनेशन से संबंधित इंपॉर्टेंट टॉपिक जो प्रीलिम्स और मेंस में आ सकते हैं वो ये वाले हो सकते हैं। देखिए ACCR Portal ठीक बनाया गया है, आयुष से संबंधित है ये। और अभी जो जो आपकी रामदेव जी और जो ये आईएमए और इन लोग के बीच में कुछ हो रही थी ना, एलोपैथिक वर्सेस आयु मतलब आयुर्वेदिक और ये सारी चीज़ें जो है इंडियन सिस्टम ऑफ मेडिसिन जो है, तो उसके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है ये वाला डेटा पोर्टल का पे जो आएगा। और Ayush Sanjivani App ये दोनों, ठीक। यूएई में Golden Visa, भाई साहब ज़िंदगी में एक चीज़ समझ लेना कि आपके पास वेल्थ होनी चाहिए, चाहे वो पैसे की हो, चाहे आपके पास जो है आपकी जो है पीपल हो, जो है जनता की वेल्थ हो, ये दोनों वेल्थ में से कोई एक वेल्थ जरूर रखना, नहीं तो इस टाइप के जो ये होते हैं ना वीज़ा, ये Golden Visa और ये सब, ये सब नहीं मिल पाएंगे हमें, ठीक। तो पढ़ाई अच्छे से करिए। और अगला जो टॉपिक है China expanded influence in UN bodies. देखो China काफ़ी विजनरी है, वो जानता है कि उसे दुनिया को जो है दुनिया में सबसे बड़ा लीडर बनना है, तो धीरे धीरे ही सही और ये अपना जो है प्रभुत्व बना रहा है। MPLADS की स्कीम बंद कर दी गई थी कोविड के टाइम पे, क्योंकि कोविड जब से पिछले साल अप्रैल 2020 से, तो उसको फिर से चलाने की मांग की जा रही है। इसमें 25 करोड़ हर साल 5 करोड़ और 25 करोड़ टोटल, क्योंकि 5 साल का होता है एमपी का, तो उसके लिए मांग करी जा रही है कि इसको फिर से चालू किया जाए। और मेकेदातु प्रोजेक्ट रिवर कावेरी पे है, इससे संबंधित जो है ये प्रोजेक्ट है कान कर्नाटका का, और इसको जो है बनाने में काफ़ी विरोध हो रहा है। तो क्या चीज़ें सारी जानेंगे। देखिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा आपको थोड़ा और ज़्यादा बताया कि कई लोग कहते हैं सर थोड़ा शुरुआत में बता दिया गया तो हमें पता तो चले कि कितना इंपॉर्टेंट है। मतलब ये मतलब ये क्वेश्चन पूछा नहीं जाना चाहिए, लेकिन चलिए बता दिया। आप लोग बता दें UPSC 2021 का 4 जून से कंप्लीट पेड ग्रुप या फिर सिर्फ टेस्ट सीरीज का पेड ग्रुप भी चालू होने वाला है, आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। और EPFO 2020 का जो है आपका 27 मई से, ठीक, ऑलरेडी करंट आपका जो है कंप्लीट पेड ग्रुप और जो है टेस्ट सीरीज का पेड ग्रुप चालू है, आप लोग जल्द से जल्द इसको ज्वाइन करिए। EPFO वाला 60 दिन का ही है, ध्यान रखना। 8564880530 9696066089 पे आप लोग कॉल करके ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं। देखो ये है ACCCR, ठीक, ये पोर्टल का फुल फॉर्म है आयुष क्लिनिकल केस रिपोजिटरी, ठीक, और दूसरा है Ayush Sanjivani App, ठीक। इस दोनों को ही लॉन्च, अभी संदर्भ पहले समझ लेते हैं, इन दोनों ही पोर्टल, पोर्टल मतलब वेब, वेब आपका वेबसाइट हो गई और ये ऐप हो गई, मोबाइल एप्लीकेशन हो गया, इन दोनों को ही लॉन्च किया अभी किरण रिजिजू ने, मतलब ये मिनिस्टर हैं आपके यूथ अफेयर और आयुष के, मिनिस्ट्री आयुष के मंत्रालय अलग से है ना, तो इनके इन्होंने लॉन्च किए इन दोनों को। और ये जो आयुष का तो थर्ड वर्जन जो लॉन्च किया गया है तो और बेहतर बनाया गया है।
मेन चीज़ समझ लेते हैं क्या है। अच्छा देखिए, आप लोग उससे पहले बता दूँ कि आज आप लोग का सभी का जो होमवर्क है, जो मैं अलग से वो सीरीज चला रहा हूँ, जो 25 दिन 26 दिन हर दिन जो देता हूँ, उससे अलग ये है कि आप लोग को मिनिस्ट्री ऑफ आयुष पे जाना है, इन सब के बारे में पढ़ना है। ठीक, आयुष क्या होता है, ठीक, यूनानी क्या है, सिद्धा क्या है, नेचुरोपैथी इसमें नहीं आता लेकिन उसको भी पढ़ना पड़ेगा। उस, उसके आप जाओगे मंत्रालय के तो उसमें अबाउट अस में दे रखा होगा। अब देखो है क्या सिस्टम, ये है कि ये वाली देखिए, मैंने वेबसाइट का लिंक आपको बताया था कि ये आयुष क्लिनिकल रिपोजिटरी पोर्टल एक वेबसाइट है, तो ये इसका लिंक है ए सी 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 है। इसमें देखो क्या है कि जो लोग आयुष यानी कि ये आयुर्वेदिक वाली जो चीज़ें हैं प्रैक्टिस करते हैं, वो एलोपैथिक नहीं खाते हैं, जैसे कि रामदेव जी टाइप, तो उनके उनसे बातचीत की जाएगी कि उन्होंने उनको जैसे आयुष ने, मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने जो है कुछ दवाइयाँ दी थी ना कोविड से लड़ने के लिए, आयुष 64 और एक और थी के से नाम की, तो उन लोगों ने जो प्रैक्टिस की, जिन लोगों ने सिर्फ ये वाली दवाइयाँ ली और जो जनरली जनरल पीपल भी जो है, उन सबको यहाँ पे डेटा मिलेगा कि उनका क्या रहा, कैसी कब दवाइयाँ ली, कितना उनको फ़ायदा हुआ, कितनी जल्दी ठीक हो गए, क्या चल रहा है, एंटीबॉडी बन रही है। ये एक तरीके से जानते हो क्या कर रहा है कर रहा है जैसे आज के टाइम पे क्या है कि एलोपैथिक के पास में साइंटिफिक डेटा बहुत है, ध्यान से समझना, ठीक, पूरी चीज़ एकदम समझ में आ जाएगी। एलोपैथी के पास साइंटिफिक डेटा बहुत है, मतलब जब एक डिबेट चल रही थी कि रामदेव जी बोल रहे थे कि जो है हमारे आप की जो है डायबिटीज़ की मेलाइटिस वन, मेलाइटिस टू, इन सब की दवाइयाँ हमारे पास हैं, जड़ से मुक्त कर, और भी कई सारे नाम सुनाए। तो आईएमए के जो चीफ थे एक्स, ठीक, इंडियन मेडिकल एसोसिएशन, उन्होंने कहा अरे भैया रामदेव जी, ये सब जो भी आप डिजीज़ का नाम बता रहे हो ना, ये भी एलोपैथिक नहीं बताएं, साइंटिफिक डेटा हमारे पास है इसका। तो ये जो डेटा की कमी है, ठीक, इंडियन मेडिकल सिस्टम के पास में, आयुष आयुर्वेदिक उन सब के लिए, तो उन सब के लिए यहाँ से रिपोजिटरी डेटा की ली जाएगी कि एक तरीके का साइंटिफिक डेटा कितना प्रभावकारिता है, एफिकेसी है, प्रभाव पड़ा, क्या इम्पैक्ट हुए, क्या इफेक्ट पड़े, कोई साइड इफेक्ट तो नहीं था, ये सारी चीज़ें यहाँ से एक रिपोजिटरी बनाई जाएगी जो कि हेल्प करेगी एक डेटा का संग्रहालय बनाने में, जिससे कि जो कि एक साइंटिफिक डेटा होगा और इसको मतलब एक वो बेस मिलेगा, एक जस्टिफिकेशन, एक लॉजिक मिलेगा कि ये एक अच्छी दवा है किसी जो है मर्ज को सही करने के लिए, जो आज अभी जो है इंग्लिश दवाई एलोपैथी को मिली हुई है। ठीक, ये चीज़ हो गई, ये यहीं से अब इसमें यहाँ बता रखा है। ठीक, कोविड नाइन्टीन से किस तरीके से निपटा और आयुष के ये सब बताया जा रहा है। ठीक, और इसको जो है ये सक्सेसफुली ट्रीट जितने हो गए उन सबको भी बताया जाएगा पूरे वर्ल्ड में, मतलब ये डेटा कोई भी इसको एक्सेस भी कर सकता है। अगला जो है आयुष की संजीवनी ऐप जो है वो थर्ड वर्जन किया गया है, इसमें कुछ नहीं, सिंपल सबको यहाँ पे डेटा मिलेगा। ठीक, आप जाके देख सकते हो कि आयुर्वेदिक क्या बताता है, योगा से क्या होता है, ये सारी चीज़ें इसमें संजीवनी ऐप में होता है। इसको डाउनलोड कर लेना, बहुत ही अच्छी ऐप है, इसको डाउनलोड कर लीजिएगा कि किस तरीके से परंपरागत जो हमारा भारतीय मेडिकल सिस्टम है उसके बारे में पूरी जानकारी कोई भी ले सकता है, कोई भी जो इसको डाउनलोड करेगा, कोई जो प्रैक्टिस करता है।
प्रैक्टिस करता है मतलब कि आयुर्वेदा इन सब की जो दवाइयाँ, योगा जो सिखाते हैं, वो लोग भी इसको देख सकते हैं और कॉमन पीपल भी कर सकता है। और इसमें ऐप में यही बताया जाएगा ज़्यादा तेज़ी से कि किस तरीके साइंटिफिक डेटा, अब साइंटिफिक डेटा में ACCR से मिल गया और फिर उसको यहाँ पे देख के लोगों को और ज़्यादा जो है प्रोत्साहित किया जाएगा कि आयुष वाली दवाइयाँ लीजिए। वो दो कौन सी दवाइयाँ थी? आयुष चौंसठ जो मैंने आपको बताया था और कबासुरा कुदिनीर, ठीक। ये मेडिसिन जो है कोविड में जो लोग एसिम्टोमेटिक, जिनके सिम्टम नहीं थे या फिर mild to moderate Covid nineteen patient थे, उनको ये दी गई थी, ठीक। तो ये जो है हमारा आयुष से था। होमवर्क ध्यान रखना, बिल्कुल मिस नहीं करना है, जरूर जो मैं बताता जा रहा हूँ उसको करते जाओ प्लीज़ आप लोग, आपके भले के लिए ही है। आयुष मिनिस्ट्री के अबाउट अस में जाके आयुर्वेदिक क्या है, योगा क्या है, ये सब कुछ आपको देखना है, ठीक। और ये उससे अलग है जो मैं डेली देता हूँ UPSC 2021 के लिए। अब देखो यूएई ने जो है अभी Golden Visa दिया। Golden Visa किसे दिया? आपके संजय दत्त जी को, ठीक, यूएई गवर्नमेंट ने दिया है। अब ये Golden Visa देने से पहले तो एक तो चीज़ आपको समझा बता दें कि ये जो है आपका मैप है यूएई का। और एक चीज़ ध्यान रखना, वेस्ट एशिया जो है आपका, ठीक, पश्चिमी जो एशिया है, इससे जो कुछ ना कुछ क्वेश्चन पूछता जरूर है, मेडिटेरियन सी के साइड से पूछ लेगा ये सब, क्योंकि हमेशा न्यूज़ में रहता है, वो चाहता है कि आप चीज़ों को देखें और थोड़ा सा जो है याद भी रखें। अब देखो यहाँ पे यूएई है, यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे देखो कट गया, ओमान यहाँ तक है, यहाँ तक, फिर यहाँ से फिर भी ये ओमान, तो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज जो है आपका, ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज लिखा हुआ देखो ये ये, ठीक, बहुत वो हो गया ब्लर। तो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज पे ओमान वो होता है ईरान से, ना कि आपका ये यूएई, ठीक। अबू धाबी इसकी कैपिटल है। और आपका देखिए ये गल्फ ऑफ ओमान हो गया, पर्शियन गल्फ हो गया, ये सारी चीज़ें हैं। बहरीन एक आइलैंड है, कतर जो है ये आपका, ये आइलैंड तो नहीं है लेकिन आइलैंड बनाने के पीछे कोशिश की जा रही थी, खैर। तो अभी संजय दत्त को दिया गया। अब इसमें इन्होंने क्या है कि यूएई के यहाँ ज़्यादातर लोग, ये वैसे ही है जैसे कि यूएसए है ना, अपने यहाँ लोगों को टैलेंट को रखता है, ठीक, खुद जो है नौकरी मतलब ऊपर बैठा रहता है, टैलेंटेड लोगों को रखता है, इन्वेस्टर्स को रखता है। तो और क्या चाहिए बिजनेस करने के लिए बताना, टैलेंट चाहिए, ठीक, वर्कर्स चाहिए, वो भी हैं दुनिया से, इंडिया से ही कई सारे एक्सपर्ट्स आते हैं, वर्कर्स आते हैं, एक्सपर्ट इनको बोलते हैं, एक्सपैट्रिएट्स बोलते हैं, ठीक है, जो वहाँ जाके काम करते हैं। इन्वेस्टर चाहिए बड़े बड़े, ठीक, टैलेंट चाहिए, ठीक, टैलेंट चाहिए। और टैलेंट मतलब ये भी हो सकता है साइंटिफिक भी हो सकता है आपको अच्छे, और स्टूडेंट भी है यहाँ पर। अब ये चीज़ें जैसे यूएसए अपने यहाँ रखता है वैसे यूएई भी रखता है, उसी उस पर है। अब कोविड के टाइम पे क्या हुआ कि ये सारी चीज़ें जो है काफ़ी जो है आपका निराशा है व्यापार करने वालों में, इन्वेस्टर्स में, जो निवेशक हैं उनके अंदर भी निगेटिव सेंटिमेंट है कि अब क्या होगा, पता नहीं कोविड कोरोना से उठेगा कि नहीं उठेगा, क्या है। टूरिज्म भी कम है, ठीक, टैलेंट भी, एक्सपर्ट भी इंडिया में देखो वापस भाग के आ गए कई सारे लोग कि अपने अपने घरों में।
तो अब इनके इनकी जो economy थी यूएई की, वो हो गई थोड़ी सी धाराशाही टाइप की। तो इन्होंने एक नई स्कीम चलाई Golden Visa नाम पे। अब इसका वीज़ा जो है ये ये है कि परमानेंट रेसिडेंसी आपको मिल जाएगी पाँच साल दस साल की, ठीक। आपको करना क्या होगा, जैसे भारत का अगर से देखा जाए तो इनको जो भी मतलब Golden Visa लेना चाहता है तो वो करीबन दस अरब, ठीक है, अरब इमारात के जो है दिरहम दिरहम देने पड़ेंगे, दस मिलियन, ठीक, दस मिलियन, दस मिलियन मतलब एक करोड़ हो गया। अगर आप एक करोड़ आपका, क्योंकि एक जो ये दिरहम है ये है बीस रुपए के करीब, तो संजय ने जो है आपका बीस करोड़ रुपया कहीं आपको क्या करना है, इन्वेस्ट करना है। या तो आप कंपनी में इन्वेस्ट कर दो या फिर मतलब किसी तरीके से आप इन्वेस्ट करोगे तो आपको जो है ये Golden Visa मिल जाएगा, आपको, आपके परिवार को, चिल्ड्रन को मिल जाएगा, ठीक। तो यहाँ पे ये केस हुआ है। बाकी आप अगर स्टूडेंट हो, टैलेंटेड हो, एक्सपेट्रिएट मतलब हो, अगर आप निवेश इस तरीके से करते हो तब भी आपको Golden Visa मिल सकता है। ये गवर्नमेंट यूएई ने भी इसलिए चलाई क्योंकि कोविड की वजह से इनके यहाँ जो है हालत ख़राब है। 2019 में लेके आए, नया सिस्टम है, लॉन्ग टर्म रेसिडेंस वीज़ा है, आप वहीं पे जाओ वहीं पे रहो, ठीक। और इसमें फॉरेनर्स जो हैं उनको वहाँ पे रहकर रहने का, काम करने का, स्टडी करने का, ये सब कुछ जो है यूएई में जो है इजाज़त मिल जाएगी। और without the need of national sponsor, मतलब इसमें यह है कि जब तक नेशनल स्पॉन्सर आपको लेना पड़ता ना, कोई अगर आप वहाँ जाना चाहते हो तो वहाँ का कोई है वो कहेगा कि हाँ इनको भेज दीजिए, तब आपको वीज़ा मिलता है। इसकी ज़रूरत नहीं मिलेगी अगर आप ये सब करते हो भैया। एक करोड़ जो है अगर आप दिरहम दे दो, ठीक है, ये कह रहे हैं, ठीक है। अगर आप हंड्रेड परसेंट आपको जो भी बिजनेस भी आप अगर करना चाहते हो, कहीं निवेश करते हो, तो उसमें भी ओनरशिप आपकी पूरी आपकी, ऐसा बोले जा रहा है, ठीक। और ये क्या प्रदान करेगा, लॉन्ग टर्म रेसिडेंसी देगा, पाँच साल दस साल का देगा। और इसमें निवेशक है, आंत्र उद्यमिता वाले लोग हैं, आपके इंडिविजुअल हो जिनके पास टैलेंट बहुत ज़्यादा हो, मेडिकल प्रोफेशनल हो, साइंटिफिक नॉलेज फील्ड में, क्योंकि देखो चाहे कुछ भी हो जाए, टैलेंट अगर नहीं होगा तो देश नहीं बढ़ सकता। लेकिन भारत देश की अगर मैं जस्ट यहाँ पे बोलना चाहता हूँ कि टैलेंट की वो नहीं है, ठीक है ना। यहाँ पे क्या चलता है, नेपोटिज्म, फेवरेटिज्म, ठीक, भाई भतीजावाद, ये सब चलता है। इसी चक्कर में जो है भारत से सारा टैलेंट जो है बाहर जा रहा है, और जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, ब्रेन ड्रेन बोलते हैं, ठीक। तो ये चीज़ है। तो और इसका मेन बेनिफिट देखिए क्या है Golden Visa देने का यूएई को, ताकि जो एक्सपेक्टेड जो एक्सपेट्रेट्स हैं यहाँ की इन्वेस्टर हैं जो चले गए हैं, उनको जो है वापस ले, वापस बुलाया जाए, उनको वहीं पर रखा जाए, ताकि यार वो खुद तो थोड़ी ना शेख लोग काम करेंगे। शेख लोग तो बस पैसा दे के जो लोगों को जॉब देते हैं, ठीक, और अपना जो है पैसा बनाते हैं, सीधी सी चीज़ है।
और इसमें अप्लाई कौन है? दस साल के जो वीज़ा है उसको अप्लाई करने के लिए भैया आपको एक करोड़ जो है आपको दिरहम देना पड़ेगा, पब्लिक इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, सार्वजनिक निवेश, वो निवेश जो है किसी कंपनी में भी आपका हो सकता है। और दस साल के वीज़ा के लिए जो है आपको ये एक करोड़ जो बता दिया, इसमें आपके चिल्ड्रन, आपके पति पत्नी, उन सबको एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, इन सब और एक एडवाइज़र को भी वीज़ा मिल जाएगा, ठीक। और यहाँ पे एंटरप्रेन्योर जो है हो गए आपके, जो उद्यमी होते हैं आपके इंडिविजुअल, वही सब लोग, डॉक्टर, इंजीनियर, ये सब लोग को भी मिल सकता है। और उसके अलावा जो स्टूडेंट्स हैं उनको पाँच साल का मिलेगा, ठीक। और ये सारे जितने फॉरेन नेशनल्स हैं उनको वहाँ पर रहने, काम करने, स्टडी करने, ये सब के लिए पाँच साल का यहाँ पर गोल्डन बिजनेस वीज़ा मिलेगा। एग्जाम्पल क्वेश्चन में पूछ सकता है कि बताइए गोल्डन अभी वीज़ा जो है न्यूज़ में था किससे संबंधित है, तो यूएई से संबंधित है। इसके पीछे रीज़न वही है, कोविड नाइन्टीन के टाइम की वजह से जो है सारे एक्सपर्ट्स यहाँ से चले गए हैं, कम इनकी economy अर्थव्यवस्था चरमरा चुकी है, टैलेंटेड पीपल को इसलिए वो लोग रोकना चाहते हैं, नेशन बिल्डिंग में रखना चाहते हैं, सारी चीज़ें, ब्राइटेस्ट माइंड देख रहे हो यहाँ पे कितनी कदर है टैलेंटेड लोगों की। अगला जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि बीते दशक में के दौरान संयुक्त राष्ट्र संस्थाओं में चीन के प्रभुत्व की वृद्धि हो गई है। देखो क्या हुआ है कि China ने बड़े स्मार्टली जो संयुक्त राष्ट्र यानी कि यूनाइटेड नेशंस के जो संग, कई सारे एजेंसीज हैं, ठीक, उसके ऑर्गन्स हैं, पर प्रिंसिपल ऑर्गन्स हैं पंद्रह पंद्रह, तो उनमें दो तरीके से ये अपना जो है पैसे की ताकत मैंने आप लोग को बताया था कि China क्या करता है, चेकबुक डिप्लोमेसी करता है, चेकबुक लेके घूमता है, हाँ कितने पैसे चाहिए बताओ, वो वाली चीज़ है। तो ये दो तरीके के जो है ये डोनेशन करता है, एक तो होता है वॉलंटरी जो अपनी स्वेच्छा, अपनी जो है स्वायत्तता से देना चाहता है जितना भी, ठीक, उसमें भी इसने बहुत वृद्धि की है, पैसा ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाया, पैसा बोल रहा हूँ मतलब उनके मान लेना जो भी डॉलर वॉलर जो भी दिया जाता है, और जो मैंडेटरी जो दिए जाते हैं उसमें भी वृद्धि की है इसने, ठीक, क्योंकि इनके पास जो पैसा है, मनी जो है वो ज़्यादा है, ठीक, यही चीज़ बता रहा उसकी वजह से यहाँ पे इनका प्रभुत्व बढ़ा है। अब देखो इसने एक एग्जाम्पल बता दे रहा हूँ, जैसे इंडी ये इंटरनेशनल टेलीकॉम यूनियन है, ठीक, ये आपकी यूएन की संस्था है जो कि आपका जो भी कम्युनिकेशन टेलीकम्युनिकेशन संबंधित जो होते, कौन सी चीज़ लगेंगी, क्या प्रोटोकॉल बनेगा, क्या सिद्धांत पे काम किया जाएगा, कौन से इक्विपमेंट लगेंगे, इससे रिलेटेड काम करता है। अब देखो China के आपने जरूर नाम सुना होगा, दो कंपनियां हैं वहां की जो है सार्वजनिक कंपनियां हैं, मतलब कि पब्लिक कंपनियां हैं, जेड टी ई और हुआवे का नाम तो पक्का सुना होगा, ठीक। अब इन, आपका इंटरनेशनल टेलीकॉम यूनियन में इसका जो है बहुत ज़्यादा जो है वो हो गया China का इन्फ्लुएंस, ठीक, उसका मेंबर वेम्बर भी अभी यही, हेड भी यही है। तो इस दौरान इसने क्या किया, हुआवे को देखो यूएसए ने तो मना ही कर दिया कि आप यहाँ बिजनेस ही नहीं कर सकते, लेकिन बाकी कंट्रीज़ ने जो है, क्योंकि ये China यहाँ बैठा हुआ तो हुआवे के खिलाफ जो है कार्रवाई नहीं होने दी इसने। वैसे ही अगर आपने देखा हो तो डब्ल्यू एच ओ का भी ये कहा जाता है कि जो कोविड के टाइम पे ये बचाया डब्ल्यू एच ओ ने किसी तरीके से China को कि इसका नाम ना आए कि China ने कोविड को नहीं फैलाया, ऐसा हुआ है ना। ये इसीलिए हो रहा है क्योंकि China अपना धीरे धीरे इन्फ्लुएंस बढ़ा रहा है। वो चाहे चेकबुक के थ्रू हो, चाहे वहाँ उसका हेड बनते हुए किसी ना किसी तरीके से अपना जो है प्रभुत्व बढ़ा रहा है। ठीक अच्छा वैसे बता दें डब्ल्यू एच ओ के खिलाफ या फिर जो ये China में चालू हुआ था नहीं हुआ था, यूएसए ने इस पर इंक्वायरी बैठा दी है। ठीक तो ये चीज़ है। अब देखो इसमें फाइंडिंग्स नहीं है कि इनकी जो वॉलंटरी वाली भैया जो कंट्रीब्यूशन है वो आपकी बढ़ गई है करीबन 346 प्रतिशत, और जो मैंडेटरी मतलब ज़रूरी ज़रूर करते ही करते हैं यूएन में, वो एक हज़ार छियानवे प्रतिशत बढ़ गई है। ठीक, चेकबुक डिप्लोमेसी हो रही है। चेकबुक डिप्लोमेसी मैं क्यों बार बार बोल रहा हूँ अभी बताऊंगा बाद में। China इंक्रीज ने इन्फ्लुएंस अपना बढ़ा लिया है और डोमिनेंट पोजीशन पे आ गया है। इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन हो, आपका यूएन इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन हो। अच्छा, ये जो यूएन इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, इसके थ्रू China अपना बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव जो है इसको जो है वो फेवरेबल जो है उसके स्टैंडर्ड्स, मानक और ये सब बनवा रहा है। ठीक, तो ये सब जो है कैसे हो पा रहा है? China China अपना पैसा फेंक रहा है भाई, बहुत पैसा है इसके बाद। ये देखिए यहीं पे चीज़ लिखी हुई है, बेल्ट एंड रोड को इसने यू एन I D O से जो है बेहतर अपने वो बनवाए हैं स्टैंडर्ड, अपने मन माफिक बनवाए हैं एक तरीके से कह सकते हैं। वॉलंटरी डोनेशन अगर करने वाला पूरी दुनिया में देखा जाए तो China यूएन में पांचवा सबसे बड़ा डोनर बन चुका है। अब इसका इम्पैक्ट देखिए यही है, आईटीयू आपको मैंने बताया, ये आपका प्रिंसिपल पंद्रह प्रिंसिपल जो एजेंसी है यूएन की, उसमें से चार में भैया जी China जो है वो उसमें अभी हेड है। ठीक, वहाँ का हेड है। जैसे भी अभी ब्रिक्स में क्या है कि इंडिया हेड बना हुआ है ना, वैसे ही प्रेसिडेंसी वैसे ही यहाँ पर है। इसमें आपका आईटीयू में I U N I D O, food and agriculture organisation, I C A A O. ठीक, अब देखो इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन में भी इसने कैसे फ़ायदा उठाया, जब कोविड वाली चीज़ें हुई तो ताइवान से दुनिया को, दुनिया जो है ताइवान से अलग से जो है ट्रैवल और सब करना चाहती थी, क्योंकि China जो है ताइवान को अपना हिस्सा मानती है, भले ही जो है ताइवान जो है अपने को अलग मानता है China से, लेकिन China का इतना ज़्यादा इन्फ्लुएंस है दुनिया में, उतना ज़्यादा डर भी है कि कोई भी किसी को भी ताइवान को एज ए अलग कंट्री बात नहीं करने देता है ये। तो इसने एविएशन में भी जो है कोविड के टाइम पे ये नहीं करने दिया। ठीक, China देखिए यहाँ पे तो चार में तो हेड है ही है, और China जो है डिप्टी इनका नाइन अदर जो एजेंसीज हैं, जैसे कि वर्ल्ड बैंक हो गया, आईएमएफ हो गया, ठीक, इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन हो गया, ठीक है, आपका जो है ये यूनेस्को, डब्ल्यू एच ओ, इन सब में भी इसका अपना जो है डेप्यूटी बैठे हुए हैं। ठीक, जैसे डिप्टी स्पीकर होता है ये सारे। वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन जो है यूएन के फंड्स में ही करता है, ताकि और जो स्पेशल प्रोजेक्ट हो, एडमिनिस्ट्रेशन हो, ये सब भी जो है इसके मन माफिक हो जाए। China ने जो है 7.5 मिलियन कंट्रीब्यूशन अभी यूएनडीपी को किया था।
और इसके इन्फ्लुएंस की वजह से जो है जो प्रोजेक्ट हैं वो भी इन्हीं के हिसाब से हो रहे हैं। यूएनडीपी क्या है? यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट। ये कौन सी जो है रिपोर्ट लाता है, याद आ रहा है कुछ? ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट लाता है, ठीक। कौन सा इसमें जो है वो आता है आपका इंडेक्स आता है, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स आता है, ठीक। इसमें कौन कौन से वो होते हैं, एजुकेशन होता है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी होती है, ये सब होते हैं ना। और तीसरा कौन सा होता है बताइए, ठीक। तो ये चीज़ है, how has China benefited from this position, ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी। ये हुआवे वाली मैंने आपको बहुत बताई, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव वाली बताई, आईसीए वाला मैंने आपको ताइवान वाला बता दिया, ठीक। डब्ल्यू एच ओ को मैंने आपको बता दिया कि जो है कोविड के सही से बताने नहीं दिया इसने, ठीक। और China, अच्छा अब इंडिया, हमेशा ध्यान रखो इंडिया के पर्सपेक्टिव जरूर क्वेश्चन पूछेगा ही पूछेगा, इंडिया China से संबंधित मैपिंग कहीं ना कहीं क्वेश्चन आएगा ही आएगा, ठीक। इसीलिए इस पर जोर देके पढ़ा रहा हूँ मैं आपको और ज़्यादा। How can India counter such, Bharat ऐसे कदमों का मुकाबला कैसे करे? बहुत आसानी से कर सकता है भारत अपने, उसको भी प्रोएक्टिवली। भाई China कुछ जब कर देता है उसके बाद नहीं सोचना है, पहले सोच के चलो कि China क्या करने वाला है, ठीक। आप भी रूल सेट करो, ठीक। आपके पास भी इंटरनेशनल सोलर अलायंस है, इसको बढ़ाओ आगे। आपके पास भी coalition for disaster resilient infrastructure है, सी डी आर आई, इसको भी बढ़ाओ आगे। आप भी वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन बढ़ाओ अपने, आप भी जो लार्जर प्ले करो रोल, ठीक। आप भी जो है थोड़ा प्रोएक्टिव बनो। हर जगह आप एब्सटेन कर जाते हो, आप कोई साइड ही नहीं लेते हो, ऐसा नहीं होता यार। मतलब ऐसा भी नहीं कि ऐसे फिर आपको लोग पूछना बंद कर देंगे। अभी इसराइल और फ़िलिस्तीन में जो है वैसे तो उन्होंने बैलेंस दिखाने की बहुत बड़ी कोशिश करी है, कूटनीति की वो उनकी है, लेकिन हाँ आप ज़्यादातर देखो कोई मुद्दा हो हम कुछ नहीं बोलेंगे, तो ऐसे मूक दर्शक ही फिर बने रहोगे, ये वाली चीज़ भी है। खैर अभी तो काफ़ी एक्टिव हो गए हम लोग, और ज़्यादा हम लोग को एक्टिव होना चाहिए कि हम हम रूल सेट करें, ठीक। ऐसा ना हो कि हम बाद में जो है हम उसका लिपापोती करें, ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। स्पॉन्सरिंग इंडियन नेशनल जो है और उनको स्पॉन्सर करो कि वो यूएन के सिस्टम में बड़ी बड़ी प्रभावशाली जगहों पे जाएं, बैठें और जो है भारत का थोड़ा सा जो है वो करें, फेवर करें, ठीक। MPLADS स्कीम बंद हो गई थी और कोविड की वजह से। अब जो कांग्रेस के लीडर हैं अधीर रंजन चौधरी जी, इन्होंने लोकसभा के जो स्पीकर हैं ओम बिरला जी को उनसे कहा है, गुजारिश की है कि इस स्कीम को चालू फिर से करवाया जाए ताकि एमपीज़ को फंड मिले। और इसका फुल फॉर्म देखिए, एमपी को फंड नहीं मिलता है, member of parliament local area development, member of parliament local area development. मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ, ये वाला अगर आपने आज सही से पढ़ लिया, आपको MPLADS से कोई भी क्वेश्चन आपका गलत हो नहीं सकता है, ठीक। देखिए इसमें क्या हुआ है, कि जब कोविड आया पिछले साल 2020 में तो MPLADS को बंद कर दिया। अब भारत में इतने सारे एमपी हैं, चार पाँच सौ पैंतालीस पे तो लोकसभा से ही हैं, ठीक, राज्यसभा वालों को भी एमपी को भी मिलता है, दो सौ पैंतालीस वहाँ पे भी हैं। इन सबको जो है हर साल पाँच करोड़ रुपया मिलता है, ठीक, आप मल्टीप्लाई कर लो सारा सारा। और इसमें जो है, और ये पाँच साल तक मिलता है, पच्चीस करोड़ हो जाता है। और ध्यान रखना, सुनते जाओ, हर साल जितना दिया जाता है वो नॉन लैप्सेबल होता है। मान लीजिए एक साल में आपको जो पाँच करोड़ जो दिया जाता है उसमें से आपने मान लीजिए चार ही यूज़ किया, या आपने मान लीजिए एक भी रुपया नहीं यूज़ किया, तो ये लैप्स नहीं होगा। ऐसा नहीं है कि आपको फिर अगले चार साल के बीस करोड़ ही मिलेंगे, वो भी रहेगा। अगर आप चार साल तक यूज़ ना करो, और जो कि होता भी है प्रैक्टिकली, आपने देखा होगा जैसे ही जो इलेक्शन आने वाले होते हैं उससे पहले ही कई सारे बोर्ड लगते हैं कि ये जो है विधायक निधि या फिर ये जो है, अच्छा एम एल एस के भी होती है वो अलग है, यहाँ पे सांसद वाली है, ये फला फला रोड, ये फला फला ब्रिज सांसद निधि से बना है। वो क्यों है? क्योंकि वो सारा ये जो 25 करोड़ रुपया है वो आखिरी साल में सैंक्शन करते हैं, ठीक, सैंक्शन करवाते हैं सांसद और तब बनवाते हैं ताकि लोगों को दिखे कि हमने बहुत काम करवाया है, ठीक। लेकिन जनता बहुत वो होशियार हो गई, तो अब ये एक तो नॉन लैप्सेबल है, ठीक, ध्यान रखना। इसके बाद ये है कि ये जो है आपका उन्नीस सौ तिरानवे में चालू हुई थी, ठीक है। देखो यहाँ पे दे रखा है इसके बारे में, MPLADS जो है स्कीम जो है चालू करी गई थी तेईस दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे में। और इसमें देखो यहाँ पर क्या होता है कि एमपी जो है, सांसद जो है वो डीएम से कहेगा, ध्यान रखना, या फिर जो भी डेवलपमेंट वर्क वाले जो हैं उनसे कहेगा, रिकमेंड करेगा, सिफारिश करेगा। ये घर में बैठ के खुद नहीं ये कह देगा कि जाओ रोड बनवा लो जाके, ये सिफारिश करेगा डीएम से ही मान यहाँ पर कि भैया ये वाला काम इस जगह में मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी में करवा दो, ठीक। डीएम चाहे तो कैंसिल भी कर सकता है, ठीक। ये रिकमेंड करते हैं डेवलपमेंट वर्क, वर्क मतलब विकास के लिए जो वर्क है उसी को कहेंगे अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में, ठीक। और emphasis on the creating durable community asset होना चाहिए, सामुदायिक लिए होना चाहिए, एसेट होना चाहिए, ठीक। मतलब जो है आपका वो भी ड्यूरेबल, ताकि मतलब ऐसा नहीं कि जो है आज एक साल के लिए पाँच छः महीने के लिए, ठीक, स्थायी स्तर का जो है टिकाऊ सामुदायिक संपत्ति बनाने की बात की जाती है यहाँ पे, जो कि लोकली यानी स्थानीय लोगों के लिए ज़रूरत की हो। पाँच करोड़ दिया जाता है। और ये जो है रिलीज, देखो ये ग्रांट इन एड है, डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटीज़ को दिया जाता है पैसा, ठीक। वहाँ से ये अकाउंट में नहीं आता है, एमपी के अकाउंट में डीबीटी नहीं चलता है यहाँ पर, समझना, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर नहीं है। डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटीज़ के पास पाँच करोड़ रुपया आ गया, ठीक। अब उस पर जो है सांसद कहेगा ये, ये काम यहाँ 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 पे आप इसको यूज़ करिए, नॉन लैप्सेबल है।
और ये लाइबिलिटी ऑफ फंड जो है रिलीज़ नहीं होता है, ठीक, पर्टिकुलर ईयर। या अगर मान लीजिए कोई पैसा आपने पाँच में से चार ही किया तो एक करोड़ जो है अगले साल के लिए हो जाएगा, ठीक। और ये रिकमेंडेटरी रोल होता है इसमें एमपी का। कौन सा वर्क ये बता सकते हैं कि आपका जो है ग्रेटर पब्लिक, मतलब पब्लिक पर्पस पूरा कर सके, कोई इंडिविजुअल या अपने लिए नहीं लगा सकते हैं इस पैसे को, ठीक। और एमपी खाली रिकमेंड करता है, डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटीज़ के पास अल्टीमेट पावर होती है, चाहे तो वो मना भी कर सकती है कि नहीं ये सही नहीं है। और इसमें क्या क्या प्रायोरिटी, प्राथमिकता वाले क्षेत्र क्या है, पेयजल होना चाहिए, स्वच्छता और ये सारी चीज़ें हैं। आपका सेल्फ हेल्प ग्रुप इन सब के लिए, जो अर्बन डेवलपमेंट इन सब के लिए लगा सकते हैं। कौन सी अनुमति नहीं है भैया, वही है कि अपना ऑफिस ना बनवाने लगो, अपनी जो है रिहाइश वाली जगह ना बनवाने लगो, चाहे अपने लिए प्राइवेट के लिए, किसी भूमि अधिग्रहण मत करने लगो, किसी कंपनसेशन किसी एसेट को जो है किसी इंडिविजुअल के नाम पे मत रख दो संपत्ति को। ये सारी चीज़ें जो है आपको रिलीजियस के नाम पे जो है कोई लैंड आप आवंटित मत करो, ये सब आप एमपी लैड वाले पैसे से नहीं कर सकते हो। इसके अलावा भी कुछ कार्य हैं जैसे सीसीटीवी की कोई सामरिक महत्व से रणनीतिक जगह पे लगवाना है, बायोडाइजेस्टर आप लगवाने हैं, ठीक। और जो है आपका वेइंग स्केल मशीन फार्मर्स के लिए होनी चाहिए, घटतौली ताकि ना हो, ठीक, रेन वाटर हार्वेस्टिंग, इन सब के लिए जो है ये ज़रूरी है। अच्छा, मैंने बहुत चीख चीख के चेकबुक डिप्लोमेसी पे बात करी थी, वो इसीलिए की थी क्योंकि आज का क्वेश्चन देखो, आज है संडे, आज आप लोगों को मिलेगा essay का टॉपिक भी, आज आप लोगों को मिलेगा चौदहवां क्वेश्चन भी। दो हफ्ते हमें हो गया, मैंने देख रहा हूँ बहुत अच्छा आप लोग कर रहे हो, आपस में एक दूसरे का इवेल्युएट भी करता हूँ मैं, जहाँ पे खाली हूँ तो मैं तुरंत वहाँ पे इवेल्युएट करके बताता भी हूँ, ठीक। सब जगह जो है कुछ ना कुछ इसमें जो है कार्य चल रहा है और जो लोग लगातार इसको करते रहेंगे, एक दूसरे की मदद करते रहेंगे, वहीं सबसे बढ़िया ज़्यादा इस एक्सरसाइज का एक्चुअली पूरा चालू करने का मोटिव ही यही था। देखिए आज का जो मेंस का answer writing free daily UPSC mains answer answer writing free practice का जो क्वेश्चन है वो ये है कि चेकबुक डिप्लोमेसी क्या है, ठीक, मैंने आप लोग को अभी बताया, और China कैसे इसको यूज़ कर रहा है अपना इन्फ्लुएंस बढ़ाने का दुनिया में, और इंडिया इसको कैसे काउंटर कर सकता है, किसे, कि इसके इन्फ्लुएंस, China के बढ़ते हुए इन्फ्लुएंस को कैसे काउंटर कर सकता है, ठीक। अब आप इसको जो है आंसर लिखिए, ढाई सौ वर्ड का है मात्र, ठीक। हिंदी में चेकबुक डिप्लोमेसी क्या है, दुनिया में अपना प्रभाव बढ़ाने के लिए चीन किस तरह इसका इस्तेमाल कर रहा है, भारत इसका मुकाबला कैसे कर सकता है। दो सौ, ढाई सौ वर्ड से ज़्यादा मत लिखिएगा, ठीक। essay स्पेशल आज का है और बहुत सिंपल सा मैंने दिया है, पाँच सौ वर्ड मैक्सिमम आप लोग लिखने, चार सौ से पाँच सौ। आज का ऐसे ये है, गांधी जी का कोट है, बता देता हूँ आप लोगों को, ठीक। गांधी जी UPSC को बहुत प्यार है, ध्यान रखना, क्वेश्चन पूछेगा ही पूछेगा, कहीं ना कहीं से आएगा गांधी से क्वेश्चन, ठीक। उनके कोट से, उनके उनके जो है सोच से, उनके जो है history से, history से रिलेटेड जो भी उनके कार्य हैं उनसे आएगा ही आएगा।
Earth provides enough to satisfy every man's need but not every man's greed. इसके इतने आयाम बन सकते हैं। ऐसे लिखना है आप लोग को, आपको पहले पॉइंट बनाने होंगे, what, why, where, how, when, ऐसे पॉइंट बनाओ। फिर सब्जेक्ट वाइज पॉइंट बनाओ, history संबंधित, geography संबंधित, economy संबंधित, environment से संबंधित, science से संबंधित, ठीक, agriculture से संबंधित। सोचो सोचो, पॉइंट बनाओ कि एवरीथिंग environment से तो सब लोग, environment के तो बहुत सारे आएंगे, लेकिन आप लोग और भी सोचो, polity, polity सोचो कि मतलब कोई व्यक्ति है, ठीक, आप चुनाव लड़ रहा है क्यों? क्योंकि वो जो है ये सोचता है कि मान लीजिए एक साल में उसने सौ करोड़ रुपए नेता ने चुरा लिए, मतलब बना लिए, ठीक, अगली बार सोच रहा फिर जीतूंगा, अगली बार हज़ार करोड़ बनाऊंगा, ठीक। आपके पास फ़ोन है, सब कुछ काम करता है, लेकिन चाहिए आईफोन, ये कंज्यूमरिज्म है, ये economy का पॉइंट हो गया। इस तरीके से पॉइंट बनाओ। पहले अच्छे से कोई कोट आपको याद आ रहा है या फिर कोई एनोकडोट से भी आप चालू कर सकते हो कि कहानी कि एक व्यक्ति दो दो दोस्त थे, ठीक, एक कंज्यू एक जो है भौतिकवाद में चला गया, हर चीज़ मटेरियल से जोड़ने लगा, दूसरा जो है स्पिरिचुअल था, वो जितनी नीड होता था उतना करता था, तो धीरे धीरे दोनों का क्या हासिल हुआ, ऐसे कोई स्टोरी आप लिख सकते हो। फिर चालू करो, फिर अलग अलग आयाम दिखा दो, polity के हिसाब से ये है, environment के हिसाब से ये है, ठीक, और उसके बाद फिर कंक्लूजन बताओ कि हमें क्या करना चाहिए किस तरीके से, फिर कोई कोट लिख के खुद से बनाया हुआ है या फिर उसको भी पैराफ्रेजिंग करके भी आप बता सकते हो, और फिर निकल जाओ अपना, ख़त्म कर लो इसे। ऐसे तो एक पूरा जो है कैनवास है, पेंट कर सकते हो आप, ये कैनवास बना हुआ किस तरीके से पेंट करना आपका अपना वो है। मैं आपको बताऊं फिर आप उसी को कॉपी करो, ये मैं नहीं चाहता हूं। आपको जितना मैं समय समय पे जैसे आप लिखते हैं तो मैं पॉइंट बताता रहता हूँ, उससे ही सुधार करते जाओ। मैं आपको वहाँ पहुँचाना चाहता हूँ जहाँ पे आपका एक ऐसे, आपका एक आंसर डिस्टिंक्ट दिखाई दे। ऐसा ना हो कि सब लोग एक ही जो है नाव को जो है पीछा कर रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। अगला जो देखिए यहाँ पे जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि मेकेदातु प्रोजेक्ट जो है रावेरी रिवर कावेरी पे, इससे संबंधित है। देखो क्या हुआ यहाँ पे कि कर्नाटका गवर्नमेंट ने ये कावेरी रिवर पे, ठीक, inter state river water dispute कई सारे रिवर पे हैं, ठीक, इस पे आर्टिकल नंबर कौन सा दो सौ बासठ में ये कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट इसमें कोई भी हस्तक्षेप नहीं कर सकता है, ठीक, कोर्ट का हस्तक्षेप नहीं हो सकता। तो इसीलिए इंटर स्टेट अंतरराज्यीय जो जो नदियों से रिलेटेड जो डिस्प्यूट हैं उनको सॉल्व करने के लिए ट्रिब्यूनल बनाए जाते हैं अलग अलग, ठीक। तो का, कावेरी रिवर पे भी जो है डिस्प्यूट है आपका किसके किसके बीच में, Karnataka river, Karnataka state sorry, Tamil Nadu, आपका केरला का भी थोड़ा हिस्सा और पुदुचेरी, ठीक, इन इन लोगों के बीच में डिस्प्यूट है। डिस्प्यूट क्या है भैया पानी में, कि हमको इतना पानी मिलना चाहिए, हमको उतना पानी मिलना चाहिए। तमिलनाडु, ये तो आज की बात है, हमारे देश आज़ाद होने से पहले दो जो है ट्रीटियाँ हुई हैं जिसकी वजह से जो है हमेशा ये विवाद में रहा ये वाला ये इंटर स्टेट रिवर वाटर। जब मद्रास पहले था और तब मतलब और मैसूर के बीच में कुछ कुछ जो है पहले हुए तो उसमें तमिलनाडु को ही थोड़ा ज़्यादा फेवर दिया गया था और मद्रास को ज़्यादा फेवर दिया गया था, इनको ज़्यादा पानी आवंटित किया गया। जो टोटल पानी उसमें आता है पूरे साल में मिला के, उसमें ज़्यादातर पानी तमिलनाडु को आवंटित किया गया है। अभी जब इसका हुआ नाइनटीन बहुत तेईस चौबीस साल के बाद ट्रिब्यूनल बनाई गई, प्राधिकरण बनाया गया, उसने भी जो अवार्ड दिया उसमें उन्होंने जो है क्या किया कि जो पानी था कावेरी रिवर का, इसको आ, आ, आपका गंगा ऑफ द साउथ भी बोलते हैं कावेरी को, ठीक। दक्षिण गंगा किसको बोलते हैं, वो गोदावरी है। तो कावेरी जो है इसके पानी को उसने ट्रिब्यूनल ने भी बांट दिया, ठीक, कर्नाटका को थोड़ा बढ़ा दिया, ये सारी चीज़ें हैं। अब हुआ क्या है कि कर्नाटका अभी भी नाखुश है जो ट्रिब्यूनल ने दिया है अवार्ड, अवार्ड मतलब अपना जजमेंट, और तमिलनाडु भी अभी भी नाखुश है, पता नहीं क्यों, बल्कि सबसे ज़्यादा पानी इन्हीं को दिया गया है, ठीक। कर्नाटका ये कहता है कि यार जो पहले जो चीज़ें हुई थी इसको जो है हमारे खिलाफ थी, ट्रिब्यूनल ने भी हमारे खिलाफ ही कर दिया। हमारे यहाँ जो बेंगलुरु है और ये सारी चीज़ें, हमारे यहाँ पीने का पानी नहीं है, हमको चाहिए पानी यार, क्यों, और हमें जो होना भी चाहिए। तो सुप्रीम कोर्ट ने फिर, अब ये लोग चले गए, देखो क्या हुआ कि वैसे तो जो है दो सौ बासठ के अंतर्गत जो है कोर्ट का हस्तक्षेप नहीं हो सकता, लेकिन ये लोगों ने लूप होल ढूंढा स्टेट्स ने, और उन्होंने देखा कि भैया एक चीज़ तो है कि हम डिस्प्यूट में तो नहीं जा सकते, लेकिन जो ट्रिब्यूनल ने अवार्ड, जो चीज़ मैं बता रहा हूँ ना, ये जो पूरी चीज़, ये आपको आप पढ़ते रहोगे पचहत्तर घंटे नहीं समझ में आएगा। अभी ध्यान सुन लो, एकदम बता रहा हूँ सारी चीज़ क्या क्या हुई है पूरी history से अभी तक का पूरा, ताकि प्रीलिम्स मेंस कुछ भी ना बचे। अब यहाँ पे क्या हुआ, इन्होंने ये जुगाड़ देखा, यार कोर्ट का हस्तक्षेप तो नहीं हो पा रहा, लेकिन ये ट्रिब्यूनल ने जो अवार्ड दिया है, जजमेंट दिया है, इस जजमेंट के खिलाफ तो हम लोग सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं अंदर आर्टिकल 136, जिसमें क्या होता है, स्पेशल लीव पिटीशन। लीव का मतलब परमिशन होता है यहाँ पर, ये ये लॉ वाले लैंग्वेज में, ठीक। तो इसमें चले गए। अब सुप्रीम कोर्ट ने अभी क्या कहा पिछले दो दो हज़ार उन्नीस में मेरे ख्याल से, ये कहा कि देखो ऐसा है कि जो पानी दिया जा रहा है, कुछ जो है कर्नाटका को उन्होंने बढ़ा भी दिया, और उन्होंने कहा कि जो दिया जा रहा है इसको जो है अब आप लोग फॉलो करो और सब लोग करो। अभी भी ये लोग नाखुश हैं। अब क्या हुआ कि कर्नाटक अभी जो लेटेस्ट जो हुआ है, ये मेकेदातु प्रोजेक्ट जो आ रहा है, ठीक, मेकेदातु प्रोजेक्ट, ये क्या है कि आपका कर, ये कर्नाटका कह रहा है कि बेंगलुरु को जो है थोड़ा पानी और देने के लिए हम जो है कुछ वहाँ पे एक डैम वैम सा बनाया जा रहा है, ये प्रोजेक्ट यहाँ नाम दे रहा है, लेकिन मेकेदातु डैम है ये, और इससे क्या है कि पानी कुछ रोक के, और तमिलनाडु ने देखो ये सुप्रीम कोर्ट ने जब पीछे भी कहा था कि आप लोग जैसे कुछ आवंटन बढ़ा भी दिया था कर्नाटका का, तो उन्होंने ये भी कहा था कि भैया कर्नाटका तुम ऐसा कुछ पानी वानी मत रोकना, जो लोअर राइपेरियन स्टेट्स यानी कि तमिलनाडु इस केस में होगा, उनको कोई दिक्कत ना हो। लेकिन अब ये मेकेदातु प्रोजेक्ट कर्नाटका बना रहा है, बेंगलुरु को पानी देना, ये सब बहाना बनाते हुए, तो इस पे तमिलनाडु ने जो है थोड़ा सा एनजीटी को बोला या किसी तरीके से कराया, तो एनजीटी जो है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल 2010 पे बनी थी, ये एक स्टैट्यूटरी संस्था है, छः जो लॉ हैं उनको ये जो है एक क्वासी जुडिशियल बॉडी भी है, अर्ध न्यायिक निकाय भी है, उसने सुओ मोटो मतलब खुद से ये कहा कि भैया ये जो प्रोजेक्ट तुम बना रहे हो कर्नाटका मेकेदातु, तुमने ये किससे पूछ के बनाया और तुमने जो environment को ये एक कमेटी इन्होंने बना दी एनजीटी ने और कहा कि जरा चेक करो तो जरा देखें जरा कितना इसने पर्यावरण को वातावरण को नुकसान पहुंचाया है, इससे निपटते हैं जरा। तो कर्नाटका ने फिर ये कहा है कि ये चला गया है फिर कर्नाटका की कि भैया कमेटी उटी एनजीटी तुम क्यों बना रहे हो, इसके खिलाफ हम जाएंगे कोर्ट में। ये है पूरी कहानी जो मैंने आपको यहाँ पे समझा दी। ठीक, कैसा लगा आपको? अगर लगा है तो लाइक बटन तोड़ना जरूर है आज। ठीक, कई सारे जो इंपॉर्टेंट आज पढ़ाए गए। कर्नाटका एनजीटी ने ये बोल दिया साउदर्न जोन पे कि कमेटी एक बना दी, कहा जाके देख के आओ इसने ये जो अनऑथराइज कंस्ट्रक्शन कर रहा है कि क्या इसने पर दिक्कत करी है। तो कर्नाटका ने भी ये कहा है कि हम भी चैलेंज करेंगे आपको एनजीटी भाई साहब, ज़्यादा हीरो बन रहे हो आप, कर्नाटका ने कंस्ट्रक्ट किया है डैम कावेरी पे, हम भी देख लेंगे आपको। ठीक, ये सारी चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं और ये डैम है कर्नाटका ने जो, ये देखो, अच्छा यहाँ पे देखो कावेरी की जो कुछ जो है सहायक नदियाँ भी जो हैं ट्रिब्यूटरी, जैसे काबनी, हरंगी, हेमावती, ये सब ध्यान रखना। ठीक, ये सब क्वेश्चन वहाँ पे बन जाएंगे आपको, आप पढ़ोगे ये सब और यहाँ पे वो पूछ लेगा बताओ इसकी कौन कौन सी जो है सहायक नदियाँ हैं। ठीक, तो ये सारी चीज़ें तमिलनाडु के कुछ कंटेंशन थे कि हमको जो है, अच्छा समय मज़े की दार बात यह है कि कर्नाटका कहता है कि यार इनको जो है पहले वाले जो ट्रीटी हुई थी वो सब गलत थी, अब तो इसलिए इसको वापस किया जाए। और तमिलनाडु क्या कहता है कि हमने तो यार जो पहले से इतने डेढ़ सौ साल से चलता आ रहा था, मेट्टूर दोएम आप लोगों ने सुना होगा, तो अब हमने जो है एक लाख जो है करीबन जो है काफ़ी ज़्यादा एरिया तो फार्मिंग के लिए बना लिया है, और अगर आप पानी आप लोग नहीं दोगे हमें तो कई इन लोग की आजीविका, जो फार्मर्स हैं उनकी आजीविका को खतरा हो जाएगा। तो उसको एक पॉलिटिकल फार्मर इशू बनाए दे रहा है कर्नाटक, ये तमिलनाडु। तो ये सारी चीज़ें हैं। बीच में सेंट्रल वाटर कमीशन कंडीशन भी उन्होंने कुछ रखी थी कि जो है आपका जो है ये कि जो जजमेंट दिया गया था उसके हिसाब से जो है कर्नाटका तमिलनाडु को सबको मानना चाहिए, लेकिन मान कोई नहीं रहा है। ठीक, ये सारी चीज़ें हैं। मेकेदातु वाला जो है सुओमोटो जो है इन्होंने लिया है, मतलब खुद से एनजीटी ने ये चालू किया है कि भैया मैं ये कौन सा अनऑथराइज्ड कर रहे हो, और पाँच जुलाई तक ये जो कमेटी बनाई है ज्वाइंट कमेटी, ये अपनी रिपोर्ट दे देगी। और environment से संबंधित कौन सी मतलब अथॉरिटीज़ कौन सी रिस्पॉन्सिबल है, क्यों कंस्ट्रक्शन किया गया, ये सब एनजीटी देखेगा। मेकेदातु प्रोजेक्ट जो है नौ हज़ार करोड़ रुपये का है, बेंगलुरु को वो देना है। 2017 में कर्नाटका ने इसको जो है लागू किया, मतलब चालू किया था मेकेदातु प्रोजेक्ट को। अच्छा, इससे बिजली भी निकालेंगे 400 मेगावाट की, ये भी कहा जा रहा है। तमिलनाडु ने जो है तुरंत इसका जो है ऑब्जेक्ट कर दिया कि हम नहीं करने देंगे ये। और तमिलनाडु ने ये भी कहा है कि जो फाइनल ऑर्डर आया था कावेरी वाटर डिस्प्यूट ट्रिब्यूनल, जिसके बारे में मैंने आपको बताया था, in which the Supreme Court held that no state, जो भी कोई भी स्टेट जो है अपना स्वामित्व नहीं बता सकता है, मतलब बना सकता है कि पानी वहाँ जा रहा है तो तुम्हारे पानी का तुम्हारा तुम माई बाप थोड़ी ना हो, ये कहने का मतलब है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा भी था, ऐसा तमिलनाडु याद दिला रहा है कर्नाटका को कि तुम क्यों ओनर बन रहे हो यार, कि तुम अपने मन से बना लोगे डैम, ठीक। No state can claim ownership और assert right to deprive other, मतलब किसी और स्टेट को आप जो है ये नहीं कर सकते हो कि उसके पास पानी पहुँचे नहीं, ठीक। इंटर स्टेट वाटर डिस्प्यूट जितने भी हैं, ठीक, गोवा में भी एक है, गोवा और आपका कर्नाटका के बीच में, बताइए उस रिवर का क्या नाम है। यहाँ इस वाले टॉपिक में वाली मिसिंग थी इसलिए मैंने वहीं पूछ लिया। कावेरी रिवर को पौन्नी भी बोलते हैं, गंगा ऑफ द साउथ भी बोलते हैं। अच्छा, दक्षिण गंगा किसे बोलते हैं? गोदावरी को बोलते हैं। ये चौथी लार्जेस्ट रिवर है दक्षिण भारत में। इसके जो रिवर बेसिन का जो है कहाँ कहाँ, तमिलनाडु, कर्नाटका, केरला, पुदुचेरी से आता है। इसकी ट्रिब्यूटरी यानी कि सहायक नदियाँ कौन सी? अर्कावती, हेमावती, लक्ष्म लक्ष्मणा, तीर्था हो गई, शिमशा, काबिनी, हरंगी, ठीक, ध्यान रखना, इसको याद कर लेना। और कावेरी डिस्प्यूट यही है कि तमिलनाडु और कर्नाटका में जो है इसको पहले बांट दिया गया था, ठीक। और इसमें दो पहले एग्रीमेंट समझौते हुए थे अठारह सौ बानवे में, उन्नीस सौ चौबीस में, ठीक। मद्रास प्रेसिडेंसी, क्योंकि पहले तो आज का जो तमिलनाडु है और ये सारा, और किंगडम ऑफ मैसूर जो कर्नाटका वाला है उनके बीच में, ठीक। आर्ट का ये सब मैंने लिखा था कि मैं आपको जो है पूछूंगा कि किससे क्या संबंधित है क्वेश्चन, ये वाला तो पूछ भी लिया। गोवा से संबंधित कौन सी जो है वो रिवर है गोवा और डिस्प्यूट जिस पे चल रहा है, ठीक। और ये आपका कावेरी का ओरिजिन कहाँ से होता है? ताल कावेरी से होता है, ये आपका कर्नाटका के कोडागू डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक। और ये 2007 में 16 साल बाद जो है कावेरी ट्रिब्यूनल ने अपना डिसीजन फाइनल अवार्ड दिया था अठारह सौ बानवे और 24 वाले पे को देखते हुए, ठीक। और लेकिन दोनों लोग तमिलनाडु और कर्नाटका दोनों लोग ये वर्डिक्ट सुना और रोने लगे। अब देखो यहाँ पे जो फिगर है इससे मैंने सोचा यार एक चीज़ और आप लोग बता दूं कि ये देखो ड्रेनेज बेसिन है, ये रिवर है, ठीक। लेकिन ये पूरा ड्रेनेज बेसिन है, अगर आप इसको साइड से देखोगे तो ये ऐसे होगा, ऐसे ऐसे होगा। तो उसमें क्या होता है, यहाँ से पानी हर जगह से जो है छोटा धीरे धीरे छोटे छोटे स्ट्रीम से यहाँ पे आके इकट्ठा होता रहता है और ये पूरी रिवर ऐसे चली जा रही है, ठीक। तो ये ऐसे जो है वैली टाइप की होगा, कुछ ढलान होगी, वैली नहीं होगी मैं कह रहा हूँ, कुछ ढलान होगी। और इसी को जो है क्या बोलते हैं, ड्रेनेज बेसिन बोलते हैं। कई लोग इसमें कंफ्यूज होते हैं इसलिए बता दे रहा हूँ। यहाँ से हर जगह से पानी ड्रेनेज होके एक रिवर में बनता है सबसे ज़्यादा, ठीक। तो ये सारी चीज़ होगी। geography में देखो विजुलाइज करके पढ़ना बहुत ज़्यादा जरूरी है। और ये देखो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था अगर कोई वाटर इंटर स्टेट रिवर है तो वो नेशनल राष्ट्रीय जो है संपत्ति है, ऐसा नहीं किसी स्टेट की, आप उस पर स्वामित्व अपना ओनरशिप नहीं दिखा सकते हो और जो भी दूसरी एक स्टेट दूसरी स्टेट को पानी से वंचित नहीं कर सकते हो, ठीक। और ये देखो अठारह सौ बानवे उन्नीस सौ चौबीस में ये वाले हुए थे समझौते जिसके खिलाफ हो रहा है।
और ये देखो अलग अलग कुछ जो है अदर स्टेट मेजर स्टेट जहाँ पे इंटर स्टेट जो है रिवर डिस्प्यूट चल रहे हैं। रवि ब्यास जो है पंजाब, हरियाणा, राजस्थान है। नर्मदा रिवर पे जो है एमपी गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान है। कृष्णा रिवर जो है आपके उस पर जो है महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और कर्नाटका है। गोदावरी रिवर पे जो है महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटका एमपी है। पेरियार पे जो है तमिलनाडु, केरला है। ठीक, केरला, कर्नाटका ये कह रहा है कि हमको भी भैया जो है ये कम पानी दिया गया और इक्विटेबल शेयरिंग होनी चाहिए वाटर पे। मतलब सौ है, दो लोग हैं तो पचास पचास कर दो, ऐसा थोड़ी ना होता है। तमिलनाडु कह रहा है हमने तो यार साढ़े बारह हज़ार स्क्वायर किलोमीटर ज़मीन बना ली फार्मिंग की, अगर हम अब पानी हमें कम मिलता है तो फार्मर्स का जो आजीविका खतरे में आ जाएगी यार, तुम क्या बात कर रहे हो भैया। और जो अगला है कि द इंडियन जो प्री इंडिपेंडेंस एग्रीमेंट हुए हैं वो बेस्ड थे area occupied by the Mysore and Madras presidency. तो मद्रास तो बहुत बड़ा था ना यार पहले, उसमें आज का आंध्र प्रदेश और ये सब कुछ आता था। तो ये सारी चीज़ें हैं। अब हम लोग आ गए हैं, आज थोड़ा लेक्चर लंबा हो गया लेकिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें थी जो आपको थोड़ा सा डिटेल में बताना जरूरी थी। ठीक, अब हम लोग आ गए हैं आज के अपने कौन बनेगा I S P C S वाले उस पर पोर्शन पे, जो जिसमें हम लोग देखते हैं कि प्रीलिम्स के क्वेश्चन किस तरीके से सॉल्व करेंगे। देखिए ल्यूव जो है ये वर्ड है, म्यूज़ियम है ये, इससे संबंधित जो है स्टेटमेंट दिए हुए हैं। वर्ल्ड लार्जेस्ट आर्ट म्यूजियम है ये, लंदन में बेस्ड है। ठीक, तो देखिए लवर ये जो है लूव्र जो लिखा हुआ है म्यूजियम, ये लंदन में नहीं फ्रांस में है, और फ्रांस में इसी तरीके के वर्ड होते हैं जो बोलने में बहुत ही अटपटे टाइप के लगते हैं। ठीक, तो पहला स्टेटमेंट गलत है और फॉल्स ही पूछा गया है। ठीक, तो या इसका मतलब ए हो सकता है या फिर डी हो सकता है, ये तो हो नहीं सकते। ये it is also the world most visited museum, ठीक है तो। और यहाँ पे मोनालिसा की जो है वो रखी हुई है पेंटिंग, और एक क्लासिक और क्लासिकल कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन है आर्ट लवर के लिए, वर्ल्ड के लिए बहुत ज़्यादा लोग जाते सबसे ज़्यादा हैं, दुनिया सबसे ज़्यादा जो है ये वाला म्यूज़ियम विजिट किया जाता है। देखो ये इसमें सिर्फ पहला वाला गलत है, ए आंसर इसका हो जाएगा। ठीक, और इसमें एक चीज़ आप लोग से बताना है कि मोनालिसा जो एक, जो एक लड़की या फिर क्या कह सकते हैं औरत की जो फ़ोटो है, ये किस पेंटर ने बनाई थी, आप लोग को इसके बारे में बताना है। ठीक, ये पेरिस में है, पेरिस में। ठीक, और दो हज़ार दो सौ अट्ठाईस ईयर की history है इसकी। अगला जो हमारा क्वेश्चन है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, environment से संबंधित है। ड्यूगोंग जो है जिसको सी काउ भी बोलते हैं, और ये one of the four surviving order Sirenia, मतलब उस ऑर्डर मतलब एनिमल किंगडम जो आप लोगों ने पढ़ा होगा, तो उससे संबंधित जो सी काउ डुगोंग जो है ये उसमें से चार में से एक सर्वाइविंग स्पीशीज़ है। ठीक, क्या स्टेटमेंट सही है कि गलत? सही पूछा गया है। डुगोंग जो होता है ये इंपॉर्टेंट पार्ट होता है आपका समुद्र के परितंत्र का, पारिस्थितिकी तंत्र का।
और ये क्योंकि अगर ये डिप्लीट हो गया तो जो फूड चेन है, ठीक, वो बिगड़ जाती है। क्या स्टेटमेंट सही है कि गलत है, आप लोग बताना है। और ये शाकाहारी स्तनधारी है कि एकमात्र मौजूदा प्रजाति जो भारत सहित भारत भारत के मतलब उसमें रहती है ये। Life lives exclusively in the sea including India, ठीक। ये एकमात्र जो है स्पेशीज़ है, ओनली एग्जिस्टिंग स्पेशीज जो हर्बीवोरस है, मतलब कि पेड़ पौधे घास फूस खाती है, ठीक, that lives exclusively in the sea including India, ठीक, जो कि एक अकेला एक मैमल है, स्तनधारी। मैमल जो होते हैं सीधे बच्चे देते हैं, बाकी जो क्या है अंडे उंडे देते हैं, ये डिफरेंस होता है। तो और ये जो एक अकेला एक ऐसा मैमल है जो पानी में रहता है, इंडिया को भी अगर जोड़ के दिया जाए तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। सी काऊ को एक बार पूछ चुका है पहले यूपीएससी, उसमें काफ़ी मज़ेदार क्वेश्चन है, इसमें सारे ही स्टेटमेंट सही हैं। इसकी आईयूसीएन का अगर रेड लिस्ट का डेटा देखा है तो वल्नरेबल है, और इंडिया में भी शेड्यूल वन जो है वर्ल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट उन्नीस सौ बहत्तर का, उसमें शेड्यूल वन का जानवर। अब देखो आप लोग सही लोग बोलते हैं कि अरे कितने प्रजाति के कौन से कौन से हमको याद करने हैं, देखो थोड़े से लॉजिकल वे में चलते हैं। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट उन्नीस सौ बहत्तर का जो है, इसमें शेड्यूल वन जो है, इसमें जो जानवर हैं वो इंपॉर्टेंट है, इसीलिए जो है सी काऊ पे क्वेश्चन पूछा गया, इसी पे इसी से संबंधित। वो ये नहीं चाहता है कि आप पूरी दुनिया की याद करो, एक तो शेड्यूल वन वाला ज्वाइन कर लो, बाकी अगर कोई बहुत ज़्यादा करंट में न्यूज़ में है तो उसको पढ़ लो। वर्ल्ड डुगोंग डे जो है अट्ठाईस मई को होता है। आप लोग ये सोच रहे होंगे कि ये जो है इस मछली जो डुगोंग, देखिए ये होती है डुगोंग, बहुत सुंदर है। सी काऊ भी मतलब समुद्र की जो है गाय इसको बोला जाता है। और आप सोच रहे होंगे ये जो है ये ये इसके पास में कैसे मंडरा रही है, वो इसीलिए क्योंकि ये घास फूस खाती है, अगर नहीं खाती होती तो ये सब भाग गए होते हैं। <laughs> तो इसी के साथ में आज का सेशन हम लोग ख़त्म करते हैं। आप लोग कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक का बटन तोड़िए, शेयर सब्सक्राइब करके लोगों को जोड़िए, और अगर आप लोग को हमारा कंटेंट गाइडेंस अच्छा लगता है तो प्लीज़ आप लोग UPSC 2021 का चार जून से जो है कंप्लीट पेड ग्रुप या फिर सिर्फ टेस्ट सीरीज का पेड ग्रुप चालू होने वाला है, उसको ज्वाइन कर सकते हैं। और EPFO का जो है सत्ताईस मई से ऑलरेडी कंप्लीट पेड ग्रुप या फिर टेस्ट सीरीज का पेड ग्रुप आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। जल्द से जल्द ज्वाइन करिए क्योंकि ये सिर्फ साठ दिन का है, ठीक। कॉल करने के लिए ये नंबर है eight five six four double eight zero five three zero और nine six nine six zero double six zero eight nine, इन पे कॉल करके आप लोग एडमिशन ले सकते हैं। चलिए फिर कल आप लोग से मुलाकात होगी सुबह छः बजे, तब तक के लिए लेते हैं आप लोग से अलविदा। सुरक्षित रहिए, घर पे रहिए, खूब पढ़िए। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है, वंदे मातरम।